नमस्कार। क्या लोग आपको भी इग्नोर करते हैं? क्या आपके साथ में भी ऐसे होता है कि जब आप निकलते हो और दूसरे लोग आपको देखते ही रास्ता बदल देते हैं? लोग आपकी वैल्यू नहीं समझते हैं? लोग आपको इग्नोर क्यों करते हैं, कभी आपने सोचा है? क्या इसके पीछे क्या रीजन है? लोग आपको महत्व क्यों नहीं देते हैं? आखिर आपने कभी यह सोचा क्या मेरे अंदर ऐसी क्या बैड हैबिट्स है, मेरे अंदर ऐसी क्या आदतें हैं जिससे लोग मुझसे इग्नोर करते हैं, मेरे साथ में रहना पसंद नहीं करते हैं, मुझे कहीं साथ में नहीं ले जाते हैं, मेरी हर जगह वैल्यू नहीं करते हैं। क्या आपके साथ में भी ऐसा होता है कि पल पल हर वक्त लोग आपको इग्नोर करते हैं? आपको ऐसे ही समझते हैं कि हरे यार हर कोई होगा यार, ऐसे ही होगा यार, आपकी कोई महत्वता नहीं समझते हैं। अगर आपके साथ में भी, आप भी अगर ऐसा फील कर रहे हो ना, अगर आपको भी ऐसा महसूस हो रहा है ना, तो समझ लेना कि आपके अंदर भी ये बैड हैबिट्स हैं। आप चाहते हो कि लोग हमें भी इंपॉर्टेंस दे, लोग हमें भी इग्नोर ना करें, लोग हमें भी वैल्यू करें, तो आपको कुछ ऐसी गुड हैबिट्स आपको अपने अंदर पैदा करनी होगी। लोग आपको भी इंपॉर्टेंस देंगे, लोग आपकी भी वैल्यू करेंगे अगर ये गुड हैबिट्स आपके अंदर होगी तो। सबसे पहले तो अगर आप कहीं ये तो नहीं करते हो कि बोलते ज्यादा और करते कम हो। अगर आप किसी के साथ में बैठे और बकर बकर करते रहते हो, आप जो वर्ड बोलते हो ना, उस वर्ड की कोई स्ट्रॉन्गेस्ट नहीं होती है, उस वर्ड की कोई वैल्यू नहीं है ना, तो लोग क्या समझेंगे, अरे कुछ नहीं यार, ये तो सिर्फ बकर बकर करता है, अब वो जो कहता है वो करता था ही नहीं। आप बड़ी बड़ी डिंगे हाँकते हो, मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा, और मैं वो कर लूंगा, और मैं हमेशा वो करने की करता हूं, और जब करते हो ही नहीं, धरातल पर वो चीज होती नहीं है, तो लोग आपकी वैल्यू क्यों करेंगे? लोग तो आपको इग्नोर करेंगे, क्योंकि आप बोलते ज्यादा हो, बकर बकर करते हो और करते कुछ भी नहीं। तो ध्यान रखो कि इतना ही बोले जितना आप कर सको, बिना फालतू के कुछ भी ना बोले। एक आपको इग्नोर करने का कारण यह भी हो सकता है कि आपकी वैल्यू नहीं हो, आप ऐसे ही टाइम वेस्ट करते हो, आप कुछ कमाते धमाते नहीं हो, आप लोगों को ऐसे ही बातें फेंकते रहते हो। अगर आपकी वैल्यू नहीं है ना मार्केट में, इन सोसाइटी में, आपके रिलेशंस में अगर आपकी वैल्यू नहीं है ना, तो डेफिनेटली लोग आपको इग्नोर करेंगे। और लोग जब आपको इग्नोर करेंगे ना, तब आपको लगेगा अरे यार मेरे को इग्नोर क्यों कर रहे हो। तो सबसे पहले अपनी वैल्यू इंक्रीज करें, तभी लोग आपको इग्नोर करना छोड़ेंगे। नकारात्मक बातें, कहीं आप तो नकारात्मक बातें तो नहीं कहते हो। जो व्यक्ति नकारात्मक बातें करता है, जो व्यक्ति हर वक्त नकारात्मक बातें करता रहे, कभी उसके मन में पॉजिटिव सोच नहीं आती है ना, लोग उसे भी इग्नोर करते हैं। लोग क्या सोचते हैं, अरे यार कोई नहीं, उसके पास जाएंगे तो हमेशा वो नेगेटिव बातें ही करेगा, कभी भी पॉजिटिव बातें तो करता नहीं है, हर बात में नुक्स निकालेगा, हर बात में एक ना तरह की बात करेगा, नहीं यार ये नहीं हो सकता है, अरे यार ये कैसे हो सकता है, ये तो हो ही नहीं सकता है। ऐसे व्यक्ति को भी log ignore karte hain. इसलिए हमेशा लोगों के सामने पॉजिटिव सोच के साथ में बात करें, एक पॉजिटिव थिंकिंग रखें, तभी लोग आपको इग्नोर करना छोड़ेंगे। अगर हर वक्त आप नेगेटिव थिंकिंग रखोगे, हर वक्त लोगों के दिमाग में नेगेटिव आइडिया भरोगे ना, तो लोग आपको इग्नोर अवश्य करेंगे, कोई भी लोग आपको वैल्यू नहीं देगा। इसलिए हमेशा अपनी पॉजिटिव सोच रखें, पॉजिटिव थिंकिंग रखें, लोग आपको इग्नोर करना छोड़ देंगे। खुद की गलती नहीं मानना। बहुत सारे व्यक्ति ऐसे हैं कि बस अपने आप को परफेक्ट समझते हैं, बस मैं एक परफेक्शनिस्ट पर्सन हूं। और जब परफेक्ट की भावना अगर आपके मन में आ जाए तो आप क्या कहते हो, एक एरोगेंस की भावना आ जाती है, एक मतलब एक घमंड की भावना आ जाती है कि नहीं बस, और अगर आपसे कोई गलती हो जाए ना तो नहीं, वो गलती मानना ही नहीं, मैं सर्वे सर्वा हूँ, सर्वेष्ट हूँ। जो इंसान अपनी गलती नहीं मानता है, बस हर वक्त समझता है कि मैं अपने आप में हूँ, तो ऐसे लोगों को भी log ignore karte hain, ऐसे लोगों को कोई भाव नहीं देते हैं। जब भी आपसे कोई गलती हो, जब भी आपसे कोई मिस्टेक हो जाए ना, तो पोलाइटली आप एक्सेप्ट करिए कि हाँ यार मुझसे गलती हो गई, आगे मैं ध्यान रखूंगा, आगे मैं इस मिस्टेक को रिपीट नहीं करूंगा। तो हर कोई आपको वैल्यू देगा, हर कोई आपको इम्पोर्टेंस देगा। दूसरों की निंदा, अगर आप किसी की पीठ पीछे निंदा करते हो ना, तो भी लोग आपको इग्नोर करते हैं। लोग क्या कहेंगे, अरे कुछ नहीं यार, उससे मिलेंगे तो वो उसकी बुराई करेगा, उसके पास जाएंगे तो वो उस आदमी की बुराई करेगा, हर वक्त बुराई करते रहता है, उसके पास बुराई के अलावा तो कुछ काम नहीं है। ऐसे लोगों को भी log ignore karte hain, कोई उनको इंपॉर्टेंस नहीं देता है, कोई उनकी वैल्यू नहीं देता है। क्यों? क्योंकि वो हर वक्त बस लोगों की क्रिटिसाइज करते रहते हैं, जो मिलता है जिसकी क्रिटिसाइज करते रहते हैं। अरे यार आप लोगों की प्रेज करिए, प्रशंसा करिए, उनके अच्छे कामों की हमेशा प्रशंसा करिए, लोग आपको वैल्यू देंगे, आपके पीठ पीछे आपकी वैल्यू देंगे, आपके सामने तो छोड़ दीजिए, आपके पीठ पीछे भी अगर वैल्यू देंगे अगर आप लोगों की प्रशंसा करेंगे। तो अगर आप चाहते हो कि लोग आपको इग्नोर ना करें, लोग आपको इम्पोर्टेंस दें, तो ये बातें अपने जीवन में उतार लेना।